मरकुस रचित सुसमचार जाकर उससे पूछा कि हमें बता कि ये बातें कब होंगी और जब ये सारे बातें पूरी होने पर होंगी उस समय का क्या चिन्ध होगा। ईश्यू उनसे कहने लगा चौकस रहो कि कोई तुम्हें न भर्माएं। बहुतेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे कि मैं वही हूँ और भहुतों को भर्माएंगे। और जब तुम लडाईयां और लडाईयों की चर्चा सुनो तो न घबराना क्योंकि इनका होना आवश्य है परं परंत उस समय अंत न होगा क्योंकि जाती पर जाती और राज्य पर राज्य चड़ाई करेगा और हर कहीं भूइन डोल होंगे और अकाल पढ़ेंगे यह तो पिडाओं का आरंभ ही होगा। परंत तुम अपने विश्य में चौकस रहो क्योंकि लोग तुम्हें महासभाओं में सौपेंगे और तुम पंचायतों में पीठे जाओगे और मेरे कारण हाक्यमों और राजाओं के आगे खड़े किये जाओगे ताकि उनके लिए गवाही हो। पर अवश्य है कि पहले सुसमचार सब जातियों में प्रचार किया जाए। जब वे तुम्हें ले जाकर सौ तरात्मा है और भाई को भाई और पिता को पुत्र घात के लिए सौपेंगे और लड़के बाले माता पिता के विरोध में उठकर उन्हें मरवा डालेंगे और मेरे नाम के कारण सब लोग तुमसे बैर करेंगे पर जो अंत तक धीरज धरे रहेगा उसी का उध्धार होगा सो जब तुम उस उजाणने वाली घणित वस्तू को जहां उचित नहीं वहां खड़ी देखो पढ़ने वाला समझ ले तब जो यहूदिया में हो वे पहाडों पर भाग जाएं जो कोठे पर हो वे अपने घर से कुछ लेने को नीचे न उतरे और न भीतर जाए और जो खेत में हो वे अपना कपडा लेने के लिए पीछे न लोटे उन दिनों में जो गर्भवती और दूध पिराती होंगे उनके लिए हाए हाए और प्रातना किया करो कि है जाले में न हो क्योंकि वे दिन ऐसे क्लेश के होंगे कि स्रश्टी के आरम से जो परमेश्वने स्रजी है अ यदि प्रभु इन दिनों को न घटाता, तो कोई प्राणी भी न बचता, परन्तु उन चुने हुओं के कारण, जिनको उसने चुना है, उन दिनों को घटाया, उस समय यदि कोई तुमसे कहे, देखो, मसी यहां है, या देखो, वहां है, तो प्रतीती न करना, क्योंकि जूटे मसी और जूटे भविश्य दक्ता उट ख़ले होंगे, और चिन्ध और अद्भुत काम दिखाएंगे, कि यदि हो सके, तो चुने हुओं को भी भरमा देए, पर तुम चौकस रहो, देखो, मैंने तुमें सब बातें पहले ही से कह दी हैं, उन दिनों में, उस मनुष के बाद सूरज अंधेरा हो जाएगा, और चांद प्रकाश न देगा, और अकाश से तारा गण गिरने लगेंगे, और अकाश की शक्तियां हिलाई जाएंगी, तब लोग मनुष के पुत्र को बड़ी सामर्थ और महिमा के साथ बादलों में आते देखेंगे, उस सम मैं वह अपने दूतों को भेच कर प्रत्वी के इस छोर से आकाश की उस छोर तक चारों दिशा से अपने चुनहिवे लोगों को इखटे करेगा, अंजीर के पेड से यह द्रश्टांत सीखो, जब उसकी डाली कोमल हो जाती और पत्ते निकलने लगते हैं, तो तुम जान ल कि जब तक ये सब बातें न हो लेंगी, तब तक ये लोग जाते न रहेंगे, आकाश और प्रत्वी टल जाएंगे, परंतु मेरी बातें कभी न टलेंगी, उस दिन या उस घड़ी के विशय में कोई नहीं जानता, ना स्वर्ग के दूत और ना पुत्र परंतु केवल पित देखो, जागते और प्रार्तना करते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि वह समय कब आएगा, यह उस मनुष की सी दशा है, जो परदेश जाते समय अपना घर छोड़ जाए, और अपने दासों को अधिकार दे, और हर एक को उसका काम जता दे, और द्वारपाल को जागते रहने की आग्या दे, इसलिए जागते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि घर का स्वामी कब आएगा, सांज को, या आधिरात को, या मुर्ग के बांग देने के समय या भोर को, ऐसा नहो कि वह अचानक आकर तुमें सोते पाए, और जो मैं तुम से कहता हूँ, वही सब से जागते रहो,